हेलो फ्रेंड, जैसा कि आप देख सकते हैं कि नीट पीजी राउंड थ्री जो ऑल इंडिया के काउंसलिंग है उसके पहले ministry of health and family welfare ने एक डिसीजंस लिया है और ये डिसीजंस है अबाउट the cut off. जैसा कि आप देख सकते हैं जो मिनिस्ट्री ने डिसीजन लिया है उसमें ऐसा बोला गया है कि जो भी काउंसलिंग होगा राउंड थ्री में वो जीरो परसेंटाइल पे होंगे। That's means आप कह सकते हैं कि अगर आप जीरो मार्क्स स्कोर किए हैं, नेगेटिव मार्क्स स्कोर किए हैं, यानी आप नीट पीजी में अपीयर किए हैं, that means you are eligible for the counselling. जो स्टूडेंट्स नए हैं उनके लिए ये बहुत ही बड़ा क्वेश्चंस मार्क है कि हम काउंसलिंग में अपीयर कर रहे हैं तो इसके पीछे लॉजिक्स क्या है, क्या मुझे सीट्स मिलेंगे, मुझे प्राइवेट सीट्स मिलेंगे, गवर्नमेंट सीट्स मिलेंगे। That is the separate entity. I am here to discuss about the जो सोशल मीडिया पे काफ़ी चल रहे हैं कि ये जस्टिस है, इनजस्टिस है, मर्डर ऑफ मेरिट्स है। मैं इसके बारे में बात नहीं कर रहा, मैं बात कर, कर रहा हूँ वो वैसे सेगमेंट्स ऑफ स्टूडेंट के लिए जिनके विषय में कोई बात तक नहीं कर रहा है और उनका पर्पस है जो स्टूडेंट नहीं बात कर रहे हैं उनके पर्पस में है वो है फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट, इनके विषय में कोई बात ही नहीं कर रहा है। गवर्नमेंट्स क्यों इसके विषय में कोई स्टेप्स नहीं ले रही है? क्या स्टूडेंट ओनली रिस्पॉन्सिबल है इसके लिए, या इसके लिए जो काउंसलिंग अथॉरिटी है that means exam conducting authority N B responsible है? तो इस बारे में हम डिटेल में बात करेंगे कि गवर्नमेंट को सेम एक्शंस लेना चाहिए for the foreign medical graduate और not, that is the questions. तो let's consider our basics, then we come into details about that. NEET PG में जो कट ऑफ स्कोर जीरो परसेंटाइल किया गया है, that means जो भी स्टूडेंट्स नीट पीजी का एग्जाम देते हैं, एग्जाम देने के बाद उनका जो एडमिशन होता है एमडी, एमएस, डीएनबी और diploma by NBEMS, national board of education in medical sciences जो है वो डिप्लोमा के कोर्सेज जो रन करता है पांच डिसिप्लिन में, उसमें एडमिशन्स के प्रोसेस होते हैं। जब एडमिशन्स होता है तो उसके बाद जब आप कंप्लीट कोर्स करते हैं तो उसके बाद जो आपको डिग्री प्रोवाइड की जाती है उसके बाद आप कंसीडर किए जाते हैं as a specialist. That means NEET PG कह सकते हैं एक एंट्री पॉइंट है, जिस एंट्री पॉइंट से आप एग्जिट होने के बाद जो आप स्कोर करेंगे, जो पहले एक कट ऑफ स्कोर डिसाइड होता था कि इस कट ऑफ के बाद आपको क्या ब्रांचेज मिलेंगी, कैसे मिलेंगी, काउंसलिंग के बेसिस पर डिसाइड, अब सारे लो को अलाउ कर दिया गया।
और इससे जो एडमिशन होगा उसके बाद आपको सीट्स जो मिलेंगी वो that will be for the specialist, यानी कि आप एमबीबीएस के पास आपके पास डिग्री है, either you are from the Indian university, Indian graduate है या फॉरेन ग्रेजुएट है, नीट पीजी के एग्जाम दे के आप स्पेशलिस्ट बनेंगे। बट स्पेशलिस्ट का जो क्राइटेरिया है ये रिड्यूस कर दिया गया है, और ये रिड्यूस का क्राइटेरिया माइंड it, ये गवर्नमेंट ने डिसीजन खुद से नहीं लिया है, इसके पीछे कुछ लॉजिक्स है। लॉजिक्स है लास्ट टू टू थ्री ईयर के देखेंगे कोर्ट केसेस कंटिन्यूअस होता था कि इतने सीट वैकेंट हो गए हैं तो क्यों नहीं इस पर काउंसलिंग किया जाए। और थर्ड राउंड के बाद स्ट्री वैकेंसी का एक राउंड क्रिएट किया जाता है, स्पेशल स्ट्री क्रिएट किया जाता है ताकि उस वैकेंसी को भरा जा सके। और ये जो सीट्स होता है ऐसा नहीं कि this is only in the private institutions, ये सीट्स गवर्नमेंट्स के भी खाली रहते थे। ये अलग मैटर है कि वो कौन से सब्जेक्ट के होते थे, वो प्री एंड पारा क्लिनिकल सब्जेक्ट होते थे, क्लिनिकल सब्जेक्ट होते थे, कैटेगरी के सीट्स होते थे, कुछ भी होते थे, बट कुछ सीट्स वेस्ट होता था। उसको कुछ मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन बॉडी ने उसको नेशनल वेस्टेज बोला। ये मतलब आप कह सकते हैं देश का एक बहुत बड़ा रिसोर्सेज का लॉस बताया गया इस सीट को। इसके बेसिस पे कुछ रिक्वेस्ट किया गया मिनिस्ट्री से और मिनिस्ट्री ने इस कट ऑफ को डाउन कर दिया। ये बात हुआ नीट पीजी का। तो अब सारे लोग अलाउ हैं, काउंसलिंग करेंगे, जो भी सीट खाली रहेगा, कुछ भी मार्क्स अगर आप नहीं लेते हैं तो आपके पीछे वाले रैंक लेंगे और वो स्पेशलिस्ट बन जाएंगे। अब बात करते हैं FMGE ग्रेजुएट्स की। FMGE का एग्जामिनेशन होता है जो फॉरेन यूनिवर्सिटी से जो एमबीबीएस करते हैं उनको एक एग्ज़ाम क्लियर करना पड़ता है, foreign medical graduate entrance exams. इसमें 300 टोटल मार्क्स के एग्जाम्स होते हैं, जैसे नीट पीजी फोर एट हंड्रेड के मार्क्स के होते हैं, वैसे ही ये 300 मार्क्स के एग्जाम होते हैं। उसमें आपको मार्क्स लाना पड़ता है 150। 150 मीन्स 50%। यहाँ परसेंटाइल की हम बात नहीं कर रहे, ठीक। अगर आप क्वालिफाई कर जाते हैं, that is 50% score कर लेते हैं, तो आपको अलाउ होता है आप आगे इंटर्नशिप कीजिए और इंटर्नशिप कंप्लीट होने के बाद आप नीट पीजी में एक अपियर कीजिए, या नीट पीजी नहीं करना चाहते हैं तो एज ए मेडिकल ग्रेजुएट आप प्रैक्टिस कर सकते हैं। यानी प्रैक्टिस करने के लिए आपको एमबीबीएस में एटलीस्ट 50% इस एंट्रेंस एग्जामिनेशन में स्कोर करना है, 50% की बात करें। बट यही आप स्कोर कर लेते हैं और नीट पीजी देते हैं, क्योंकि इसके बाद आप नीट पीजी जाएंगे अगेन वहाँ पे जो एज पर गवर्नमेंट का नोटिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पे आपको कुछ भी, भी स्कोर नहीं करते हैं, आप अलाउ फॉर द काउंसलिंग.
यहाँ पे गवर्नमेंट को सोचने वाली बात है कि अगर ऐसा प्रोविज़न है तो उनके पास भी एमबीबीएस की डिग्री है, उन्हें भी अलाउ किया जाना चाहिए, उन्हें भी, क्योंकि अगर बेसिक्स मेडिकल साइंस की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, basic medical medical modern modern science की, मॉडर्न मेडिसिन की प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उन्हें भी अलाउ होना चाहिए। ये गवर्नमेंट से मैं एक अपील करता हूँ, आप लोग को भी ये अपील करना चाहिए। रीजंस बिहाइंड that, ये जस्ट पास करने के लिए जो क्राइटेरिया फिक्स किया गया, इसके लिए डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम एग्जामिनेशन में आपको बैठना पड़ता है, मेंटल हैरेसमेंट होता है। अगर आप क्वालिफाई नहीं करते हैं तो again you are going to appear, और इसका कुछ बेनिफिट अदर फॉर्म में भी डिफरेंट लोग उठाते हैं। अगर हम बात करें, हम FMGE की स्पेशली बात करें, वो है that is coaching organisations. वो सिर्फ पास करने के लिए जस्ट 50% अटेंड करने के लिए आप डिफरेंट कोचिंग इंस्टीट्यूशंस में ज्वाइन करते हैं, डिफरेंट प्लेटफॉर्म यूज कर, करते हैं, और अल्टीमेटली एंड रिजल्ट्स क्या होता है, एक या दो मार्क्स से आपके मार्क्स कम हो जाते हैं, क्योंकि यहाँ परसेंटेज की बात होती है, परसेंटाइल की बात नहीं होती है। Ultimately you are not able to practice modern medicine in the India. तो गवर्नमेंट को इस पर कंसीडर करना चाहिए कि अगर नीट पीजी एग्जाम दे के स्पेशलिस्ट बनना है, यहाँ पे नेशनल बोल सकते हैं कि जो रिसोर्सेज का लॉस हो रहा है, तो यहाँ भी अच्छे डॉक्टर्स की कमी हो रही है, FMGE को भी अलाउ करना चाहिए, उनके एग्जाम में अपीयर करते हैं, यहाँ पहले परसेंटाइल सिस्टम को इंट्रोड्यूस करना चाहिए और मिनिमम टू मिनिमम एक पासिंग क्राइटेरिया को फिक्स करना चाहिए, ताकि वो करने के बाद इंटर्नशिप करें, इंटर्नशिप के बाद वो नीट पीजी दे सकें और देने के बाद एटलीस्ट काउंसलिंग में अपियर कर सकते हैं, जो ब्रांचेज उनको मिलता है अपने अकॉर्डिंगली रैंक ले सकें। इससे नेशनल जो रिसोर्सेज, मैन पावर की जो रिक्वायरमेंट है वो भी फुलफिल होगी, क्योंकि बेसिक साइंस की प्रैक्टिस तो अलाउ करनी ही चाहिए अगर आप स्पेशलिस्ट अलाउ करना चाह रहे हैं तो। First thing. Second thing, second thing जो इससे क्या होगा कि जो कोचिंग कल्चर है इसके भी डाउनफॉल होंगे। अदरवाइज क्या होता है कि बाहर से अगर गवर्नमेंट की डाटा देखें तो twenty five thousand, thirty thousand student बाहर में जाते हैं प्रैक्टिस इसके करने के लिए, एमबीबीएस करने के लिए। वो जब आते हैं फिर उन्हें एक्स्ट्रा बर्डन करना पड़ता है कोचिंग और इंस्टीट्यूशंस में बार बार कोचिंग करते हैं जस्ट टू क्वालिफाई, वो भी कम हो जाए। ठीक है, मीन्स अपील is only specialist के लिए अगर जीरो परसेंटाइल है then why not to for this MBBS foreign medical graduate जो कि एक बेसिक्स मॉडर्न मेडिसिन की प्रैक्टिस करना चाहते हैं, तो ये होना चाहिए।
यहाँ पे जो सबसे बड़ा चीज़ है कि आप जो अपील करेंगे कहाँ करेंगे, that is the biggest thing. तो मैं बोलता हूँ डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस आपको मेल कीजिए, ईमेल कीजिए ministry of health and family welfare को, ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर को, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया को मेल कीजिए रिगार्डिंग योर प्रॉब्लम। ऐसे उन, उनको एक कंपैरिजन दीजिए। जो भी फॉरेन ग्रेजुएट, ग्रेजुएट इस वीडियो को देख रहे हैं उनसे ये रिक्वेस्ट है कि come forward, come forward for this. NBE को मेल करके कोई फायदा नहीं है आपको। NBE just following the order of ministry of health and family welfare, NMC इसको फॉलो करते हैं। Yes, you can come forward and mail your condition to different leader, prominent leader, maybe the ruling party, maybe the opposition, they can hear, they can raise your voice. And last but not the least, to all the medical organizations, just अगर बड़े-बड़े ऑर्गेनाइजेशन की बात करें, डिफरेंट डिफरेंट जो कि आप देख रहे हैं डिफरेंट सोशल मीडिया पे, जो कि कम फॉरवर्ड करके कट ऑफ रिड्यूस करने की बात करते हैं, वो, वो इस अगर ऑल ओवर इंडिया की बात करते हैं, आईएमए की बात करें वो हो या डिफरेंट अदर मेडिकल ऑर्गेनाइजेशन, उनसे आप अपील कीजिए और मास मेलिंग शुरू, मास कैंपेनिंग शुरू। This is the right time to awake. आप कोचिंग इंस्टीट्यूशन में बैठे रह जाएंगे और आपको आपके हक की बात नहीं की जाएगी। यहाँ पे अगर एक बार शुरू हो गया then you have to come and also come to the Twitter campaigning. जो भी वीडियो को देख रहे हैं, जो भी वीडियो को देख रहे हैं, अगर आप फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट हैं और इंडियन मेडिकल ग्रेजुएट्स हैं, आपका भी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है कि आप अपने कॉलीग्स की मदद करें। इस यूट्यूब चैनल को डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप फॉरेन मेडिकल ग्रेजुएट हैं तो ये आप फर्स्ट वर्क आपको करना है। I am with you till your marks is going to reduce to zero percentile. अगर स्पेशलिस्ट बनने के लिए होगी तो आपके लिए भी होना चाहिए ये चीज़। तो एट Dr. Niraj Singh आप यूट्यूब पे सर्च करेंगे, ये मेरा प्रोफाइल है, यहाँ पे डिफरेंट मैं वीडियो पोस्ट करता हूँ। यहाँ पे आपको काउंसलिंग रिलेटेड भी वीडियो मिलेगा जिसमें आप नीट पीजी देने के बाद काउंसलिंग करेंगे या मेडिकल रिलेटेड कोई भी इशू आता आता है। जो ट्विटर फॉलो करते हैं आप जानते हैं कि जो भी पोस्ट होता है that I am going to give the authentic post. यहाँ पे आप ट्विटर से जुड़ सकते हैं, आप देख सकते हैं ये ट्विटर मेरा प्रोफाइल है at the rate Dr. Niraj Singh for you, ठीक है। सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब चैनल को और इस वीडियो को वो सारे अपने दोस्तों के पास जो कि ऑलरेडी पढ़ रहे हैं फॉरेन कंट्री में या एग्ज़ाम दे रहे हैं या ऑलरेडी एग्ज़ाम देने वाले हैं दिसंबर में, मेल कीजिए ताकि आपको भी अपना रिजल्ट देखे। Different medical organisation is working for you. यहाँ पे आपको, हाँ, अगर आप उम्मीद करते हैं कि कोचिंग इंस्टीट्यूशंस आपके सपोर्ट में आए तो you are on the wrong track. वो सपोर्ट उनका काम है सिर्फ एकेडमिक गाइड करना, तो यू कांट ब्लेम देम। वो आपके कोर्स मटेरियल रिलेटेड आपकी बात करेंगे, आपको समझाएंगे, that is their work. Different medical organisation से उनका काम है आपको सपोर्ट करना, डिफरेंट लीडर्स हैं उनको मेल करना। तो this is my the first video regarding, regarding this, about this. यहाँ पे जैसे ही आपका काम हो जाएगा उसके बाद रोल आता है काउंसलर का, कि जो भी आप रैंक करते हैं उसके अकॉर्डिंगली क्या ब्रांच मिलेंगे, उसमें मैं आपका डेफिनेटली हेल्प करूंगा। उस हेल्प में स्पेशली मैं बात करूंगा रिगार्डिंग कि कैसे आपको अप्रोच करना है, कौन से स्टेट्स को अप्रोच करना चाहिए, कौन से मेडिकल कॉलेज को टारगेट करना, कौन से ब्रांच को टारगेट करना चाहिए, ताकि आपको मिनिमम टू मिनिमम लॉसेस पे मैक्सिमम टू मैक्सिमम आउटपुट, चूँकि time is the big factor, ठीक है, उसको वेस्ट नहीं करना है। साथ साथ आप अपना पढ़ाई जैसे कर रहे हैं करते रहिए, बट गवर्नमेंट से अपील करना नहीं भूलना है। That is the key for this and I hope and मैं उम्मीद करता हूं कि government authority definitely come with this solution and they may be going to reduce this percentage. So hope for the best. Thank you so much.